नमस्कार, हम पढ़ रहे थे कावे रूप आज हम पढ़ेंगे बीजी थर्ड एयर के पेपर फस के अंतर कावे रूप इसे पूर्ट की कक्षा में हमने कावे रूप के बारे में समाने अधन किया हमने पढ़ा कावे की परिभाशा, विभिन संस्तित आचार्यों के मतानुसार कावे क्या है कावे का वर्की करण, स्वरूप के अधार पर, शैली के अधार पर स्वरूप के अनुसार कावे की दूभी दूए, श्रवे कावे और द्रश्य कावे श्रवे कावे की दो भाग हुई प्रबंद और मुक्तक और द्रशेव कावे के अंतरगत आया नाटक हमने पढ़ा था श्रवे कावे श्रवे कावे क्या है ऐसा कावे जिसका रसा स्वादन जिसका आनन्द कावे का आनन्द हमें सुनकर अनुहव हो वो कहलाता है श्रवे कावे श्रवे कावे के दो भीद हुए रबंद कावे और मुक्तक कावे तो हमने उसके बारे में सामाने दिन क्या था आज की कक्षा में हम उसके बारे में बिस्तार से पढ़ेंगे तो शुरू करते हैं कावे की भीद हमने बताया कावे दो प्रकार का होता है स्वरूप के अनुसार कावे और श्याडी के अनुसार स्वरूप की अधर पर श्रवे कावे और तरश्य कावे कहलाया श्रवे कावे ऐसा कावे जिसका रसा स्वाधन सुनकर दूसरों से उसका वाचन सुनकर या स्वैम उसको पढ़कर किया जाता हो वो कहलाता है श्रवे कावे जैसे की रामायन महाभारत आदी और श्रवे कावे की दो फागवे प्रबंध कावे और मुक्त कावे प्रबंध कावे ऐसा कावे मैंने आपको बताया था प्रबंध प्रधन बंध से मिलके बना है जिसमें की अच्छी तरह से बंधन हो विवस्तित बंधन हो तो इसमें कोई प्रमुक कथा कावे के आदी से अंतितक क्रम बद रूप से चलती है कथा का क्रम बीच में कहीं भी नहीं टूपता है प्रबंध अच्छी तरह से भले भांती बंदी हुई हो और गौन कथाएं भी बीच बीच में सहायक कथा के रूप में आती है तो वो कहलाता है प्रबंध कावे उधान की रूपे राम चरित मानस जिसमें राम की कथा प्रारंब से लेकर अंत तक देखने को मिलती है, सुनने को मिलती है तो रामचरित मानस एक प्रबंध कावे है तो हम यहीं बताना चारे हैं कि प्रबंध कावे ऐसा कावे जिसमें प्रमुक कथा आदी से लेकर अंत तक क्रम बद रूप में चलती हो और उसका क्रम कहीं भी बीच में नहीं तूटता और उसके साथ गोण कथाएं भी सहायक बनकर आती रहती है तो रामचरित मानस एक प्रबंध कावे है तो इसमें आपको जैसे कि मैं बता दूँ कि प्रमुक कथा तो हो गई प्रमुक कथा राम की कथा और जो सहायक कथा है गोण कथाएं गोण कथाएं जैसे कि सुग्रीव की कथा शबरी की कथा ये इत्यादी ये जो क करने हैं जैसे कि महा कावे और खंड कावे प्रबंद कावे दो भागों में बटा कि प्रबंद कावे की दो भागों महा कावे और खंड कावे क्या है यह महा कावे और खंड कावे तो आए समझते हैं से महा कावे नाम से इसका सोरा है महान कावे, बड़ा कावे, विस्तरत कावे इसमी किसी एतिहासिक या पौराणिक महापुरिश की संपूर्ण जीवन की कथा का आध्यो पांत वर्णन होता है अर्था त्रारंब से लिकर अंतर तक उसका वर्णन किया जाता है जैसे कि जैसी का पदमावत, मलिक मुहम्मर जैसी, सूफी कवी हुए उनका यह कावे है पदमावत तुलसी दास का रामजरित मानस, अवदी भाषा का श्रेष्ट महा कावे, रामभक्ती का श्रेष्ट महा कावे जैशंकर प्रसाथ की कावाईनी और मेथली शन्गुप्त का सांकेत, यह महा कावे की अंतरकत आते हैं महा कावे का नयक पौराणिक या एतिहासिक होना चाहिए और उसे धीरोदात होना आविश्रक है ऐसा नायक हो जो धीरोदात होनों से युक्त हो जीवन की संपूर्ण कथा का उसमें सविस्तार वर्णन होना चाहिए जैसा के हमने बताया आध्योपांत वर्णन होना चाहिए प्रारंब से लेकर अंत्र तक का वर्णन हो आध्योपांत वर्णन हो ऐसा कावे महा कावे होता है ये प्रमुखबात है महाकावे के सम्मंद में शरिंगार, बीर और शान इनमें से कोई एक रस जो है उसकावे का प्रधान रस होता है उसकिसी एक की प्रधानता होती है और साथी साथ यथा स्थान अवशक्ता अंसर अन्य रसों का भी प्रियोग होता है सुभे, शाम, दिन, रात, नदी, नाले, वन, परवत, समुद्र, आधी, प्राकर्तिक द्रश्यों का स्वभाविक चित्रन होता है तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि विभिन जीवन स्थितियों के चित्रन देखने को मिलते हैं महा कावे में महा कावे में विभिन दीवन स्थितियों के चित्रण होते हैं सुभा, शाम, दिन, रात, नदी, नाले, वन, परवत, समुत्राधी, विभिन प्राकर्तिक द्रिश्य, विभिन स्थितियों का चित्रण हमें महा कावे में सुभावी गुरूप से देखने को मिलता है आठ या इससे अधिक सर्क होनी चाहिए महा कावे ऐसा कावे होता है जिसमें आठ से अधिक सर्क होनी चाहिए तो वही कहलाता है महा कावे और प्रतीक सर्क के अंत्रगत अंत में छंद का परिवर्तन होना आविशक है और सरक के अंत में अगले अंक की सूचना होनी चाहिए ये है महा कावे के संबंद में आठ या उससे अधिक सरगों वाला होना चाहिए सरक के अंत में अगला चंद परिवर्तित हो जाना चाहिए और अगले अंक की सूचना देने वाला हो ऐसा हो तो ये थे महाकावे के संबन्द में समाने जानकरियां कि उसका नायक एतिहासिक हो, पौराणिक हो, उसके जीवन का अध्योपात प्रार्म से लेकर अंतितक कावर्णन हो, धीरोधात भूणों से युक्त हो, जीवन का संकूर्ण जित्रण हो, विभिन जीवन स्थितियां होत झाता है और साथ की साथ यह था स्थान अन्य रनसों का भी प्रयो किया जाता है तो यह था महा काव внутри महा कावे के अंतर को तुल siehtas का रामचरित मानerson जिसके कांड थे बालकांड, अयुध्या कंड अरन्य कंड कि षेंदा पर सुंदर कंड लंंका ओर उत्तर आन्ड जिस प्रत्रशन को प्रसदर्शित करने वाला एक च्छायवादी कावे है इसके पंदरा सरक है चिंता से लेकर आशा तक की जिसमें यात्रा है चिंता आशा शर्था, काम वासना लज्जा, कर्म इर्शा इड़ा, स्वपन संघर्ष, निर्वेद, दर्शन रहसे और आनंद, चिंता से लेकर आनंद तक की यात्रा हमें कामाईनी में मिलती है या जैशंक प्रसाद का महा कावे है और मैथिलीशन गुप्त का साकेत जिसमें कि उर्मिला की वेद्रा, उर्मिला की पेड़ा को चित्रित किया गया है कि कई का परिताब दिखाया गया है तो ये बारा जो है सर्गों का एक महा कावे है साकेत तो ये तो हमने देखा महा कावे के बारे में आगे पढ़ते हैं खंड कावे खंड कावे खंड का अर्थ तुकडों में बटा हुआ कावे है तो खंड से तात परे है एक छोटा कावे महा कावे बड़ा कावे खंड कावे छोटा कावे दोनों में ही कथा होती है खंड कावे करत यह नहीं है कि उसमें खंड कथा आधी कथा होगी कथा का समगरता होगी पूरी कथा होगी पर बस महा कावे में इतना है कि उसमें विस्तरत रूप मिलता है विभिन जीवनस्तितियां होती है विभिन पात्र कि संपूर्ण जीवन का वर्णन होकर जीवन के किसी एक भाग का किसी एक महत्वपूर्ण अंश का चित्रन किया जाता है उसका वर्णन होता है खंड कावे में क्या क्या होना चाहिए कथा बस तो इसकी होती है कालपनिक एतियासिक पौराणिक नहीं होती कालपनिक होती है प्रकर्तिक तरिश्य आधी का चित्रन उस देशकाल के उस वातवन के उस परिस्तिति के उस कथानक के उस समय के अनुसार किया जाता है और बिल्कुल संशिप्त रूप में होता है खंड कावे में तो यह है खंड कावे महा कावे विस्तित काथानक खंड कावे लगू काथानक आगे पढ़ते हैं यह तो हमने पढ़ा प्रबंद कावे जिसके दो भेद हुए प्रबंद में महा कावे और खंड कावे और उसके बाद हम पढ़ते हैं मुक्त कावे के बारे मी मुक्त कावे अर्थाज जो किसी तरह क बंधन में बंदा हुआ ना हो मुक्त हो तो वो कहलाता है मुक्त कावे मुक्त कावे इसमें केवल एक ही पद या चंद का स्वतंत रूप से किसी भाव रस अत्वा कथा को प्रकट करने में समर्थेता के साथ प्रयोग किया जाता है अर्थात इसमें निश्चंदों का कोई निश्चित बंधन नहीं होता स्वतंतर तालिये होता है और ऐसा कावे है जो अपने भाव, रस और कथा को प्रकर करने में समर्थो, गीत, कवित, तुहा जैसे ये मुक्तक कावे हैं मीरा के दोवे होगे जिसमें कोई कथा नहीं चलती कोई कथानक नहीं मिलता वो कहलाता है मुक्तक कावे सरशब्दों में हम कहें तो प्रबंध कावे में जिसमें हमें कथानक मिलती है कथा का रूप होता है वो होता है प्रबंध कावे और मुक्त कावे जिसमें कोई कथा नहीं मिलती जीवन की स्थितियों का जो है समायोजित रूप से चित्रन नहीं होता यह अलग-अलग पक्षों को अलग-अलग रूपों को दर्शाता है जैसे कि मीरा के दोहे रहीम के दोह नेती संबंदी जो है सूर्दास के दोहे सूर्दास ने कृष्ण का चित्रन किया है तो उसमें कोई कथा क्रम या कथानक का एक क्रमबत रूप नहीं मिलता कहीं दोहे में कृष्ण का चित्रन है कहीं दोहे गोपियों से संबंदीत हैं कहीं दोहे राधा से संबंदीत हैं कहीं सूर्दास के जो पद हैं सूर्दास के दोहे नहीं है सूर्दास के पद हैं और कबीर के दोहे रहीम के मीरा के दोहे पद तो ये मुक्तक कावे की अंतरगत आती हैं इसके बाद दूसरा हमने देखा था द्रश्य कावे कावे का दूसरा प्रकार था एक तो श्रव्य था जिसके अंतरगत हमने पढ़ा प्रबंद मुक्तक प्रबंद में महा कावे और खंड कावे और मुक्तक में पाजे दोहे ये सब जिस कावे में भावों का चमतकार संक्येतों अभीने के द्वारा प्रदर्शित हो अभीने के द्वारा भावों का प्रदर्शिन किया जाए और भावों से आनन्द की अनुपूती होती है और उसे ही द्रश्य कावे कहा जाता है संस्कृत में इसे रूपक कहा जाता है संस्क्रिक में नाटक कहलाता है रूपक जिस कावे की आनंदन होती अभिने को देखकर पात्रों के कथों पकथन को सुन कर होती है उसे दर्शे कावे कहती है सामाने शब्दों में हम यह कह सकती है कि ऐसा कावे जिसे हमें आनंदन होती है किस रूप में देखने के रूप में किसी के अभिने को देखा जाता है उनके कथनों को सुनकर उनके समवादों को सुनकर उनके बातों को सुनकर उसका जो है आनंद नुपती होती है ऐसा कावे कहलाता है द्रश्य कावे जो हमारी प्रत्यक्ष विल्कुल सामनी होता है हमारी आपको के आगे होता है वो कावे कहलाता है दर्श्य कावे जिसके अंत्रगत आता है नाटक और चल्चित्रादी इसके बाद दूसरा प्रकार था शैली के अनुसार तो शैली के अनुसार प्रकार माने पध्य, गथ्य और चम्पू पध्य के अंत्रगत कथा का वर्णन तो होता है प्रंतु वो कावे रूप में बंदी होती है जैसे कि रामचरित मानस की तो रामचरित मानस पध्य कावे के और गद्य कावे जिसमें कथा का वर्णन गद्य रूप में होता है कविता ऐसी होती है कि जिसमें छंदों का कावे शास्त्र का कोई बंधन नहीं होता एक गद्य की रूप में कविता का पाठ होता है कविता का वाचन होता है और मुक्त रूप में होती है मुक्त छंद में होत मुठी भरदाने को भूख मिटाने को पैफटी पुरानी छोली फैलाता भिख्षु कविता है ये तो भिख्षु कविता में भिख्षु के स्तिधी का चित्रन है तो ये हो गया गद्य कावे भिख्षु कविता की ये बंतिया है वह आता दो टूक कलेजे को करता पच्ताता प चल रहा लकुटिया, टेंकि अपनी लक्डी के सहारी है, मुठी भर धाने को, भूख मिताने को, मुठी भर बिक्षा के लिए, अपनी भूख को मिटाने के लिए पटि बुराई जोली का मुग है अपना फैलाता तो ये भिक्षुक कविता की बंतिया हैं, तो ये गध्य कवे इन दोनों का समवेश हो, इन दोनों का मिश्रुन हो, तो वो कहलाता है चम्पू कावे, मैथिली शर्ण मुप्त का यशो धरा, चम्पू कावे का सर्वश स्व रेश्व उधारण है, तो यहां हमारा कावे रूप समाप्त होता है, ये था हमारे पाठ्धे करम के अंतरगत आन जम्पू कावे तो यहां हमारा कावे रूप समाप्त हुआ और इसे आगे की कक्षा में हम हमारे पाठे करम की अंतरकत आने वाले नए विशे के साथ हाजिर होंगे तब तक के लिए धन्यवाद